So hey guys, welcome back to your channel Trading University. So guys, एक और बेहतरीन वीडियो, लर्निंग वीडियो आज मैं लेके आ चुका हूं आप लोगों के लिए। सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं कि etf से रिलेटेड हमारी बेस्ट investing strategy क्या होती है। जब हम एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स की बात करते हैं, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड में इतने टाइप के हमारे ETFs होते हैं। जस्ट टू गिव you example, जो हमारा निफ्टी बीज होता है, जो हमारा बैंक बीज होता है, जो हमारे लिक्विड बीज होते हैं, और जो तरह तरीके के हमारे ETFs एक्सचेंज ट्रेडेड फंड होते हैं जो Stock Market पे एनएसई बीएसई पे ट्रेड हो रहे होते हैं। तो गाइस, उनमें ऐसी क्या investing strategy रखे कि हम अपने जो रिटर्न्स है उसको मैक्सिमाइज कर सके, जो निफ्टी जनरेट कर रहा है, जो बैंक निफ्टी जनरेट कर रहा है, हम मार्केट्स को गाइस आउट परफॉर्म कर सके। सो ऐसी एक investing strategy लेके आ चुका हूं आप लोगों के लिए। इसमें हम बात करेंगे एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो रहता है हमारा एवरेजिंग का, कि यार पावर ऑफ एवरेजिंग क्या होती है, और एवरेजिंग के साथ साथ जब आपके पैसे कंपाउंड भी हो रहे होते हैं तो कितने ही बेहतरीन तरीके के आपको रिटर्न्स देखने को मिलते हैं guys over the year. So guys, without wasting any time से चलते हैं बोर्ड के ऊपर, आपको बताता हूं कि क्या मेरे हिसाब से best etf investing strategy रहती है फॉर न्यू इन्वेस्टर्स, फॉर मतलब मैं बोलूंगा जो सालों से इन्वेस्ट कर रहे हैं, जिन्होंने एक डेट फिक्स कर रखी है, मैं महीने की 1 तारीख को, मैं महीने की 10 तारीख को, मैं महीने की 15 तारीख को यार म्यूचुअल फंड में पैसा डालूंगा, मैं etf में पैसा डालूंगा, तो उन्होंने डेट फिक्स कर रखी है। तो स्पेशली ये उन लोगों के लिए वीडियो लेने वाली है जो कि गाइस एवरेजिंग का कॉन्सेप्ट नहीं यूज करते, जो कि तब इन्वेस्ट नहीं करते जब मार्केट लोअर लेवल्स पे होती है। वो लोग एक डेट उन्होंने फिक्स कर ली है मंथ की, वो उसी डेट पे ही इन्वेस्ट करती है, जो कि बहुत बहुत ज्यादा गलत है। Being a trader, being an investor in the stock market, तो आपको थोड़ा बहुत मैं आज बेसिक आइडिया देने वाला हूं कि कैसे आउट परफॉर्म करना है, कैसे मार्केट्स को बीट करके हमें अल्फा रिटर्न्स भी हम जनरेट कर सकते हैं। अगर गाइस आपको अल्फा रिटर्न्स के ऊपर एक सेपरेट वीडियो चाहिए, मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि सबसे ज्यादा कमेंट्स अगर मेरे को आएंगे कि sir we want a video, a dedicated video on how to generate alpha returns and what are alpha returns, तो मैं उसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो आप लोगों के लिए बना दूंगा कि अल्फा रिटर्न्स होते क्या और उनको कैसे जनरेट किया जाता है, कैसे हम आउट परफॉर्म करें, कैसे हम बीट करें अपने इंडेक्सेस के रिटर्न को। सो गाइस स्टार्ट करते हैं जरा अपने वीडियो को, best investing strategy for ETF, जैसे कि आप देख पा रहे हो मैंने टाइटल लिख रखा है। सो गाइस इसमें ना हमें सबसे ज्यादा जो मेन, मेन कॉन्सेप्ट जो आता है ना, जब हम इस टॉपिक के बारे में बात करते हैं कि सबसे मेन कॉन्सेप्ट हमारा क्या होता है, मेन कॉन्सेप्ट इसमें आता है हमारा एवरेजिंग का। यार एवरेजिंग का कॉन्सेप्ट आता है कि एवरेजिंग में मेरा मतलब क्या, एवरेजिंग मेरा ये मतलब है कि अगर मान लो आपने कोई चीज, आपने कोई भी etf अगर ऊपर के लेवल पे खरीदा हुआ है, ऊपर के लेवल पे अगर आपका उस पर बाइंग प्राइस, उसका अगर आपका बाइंग प्राइस ज्यादा है, सो एवरेजिंग का कॉन्सेप्ट यूज करके जब हमें मार्केट में एक फॉल देखने को मिलता है, मार्केट में फॉल देखने को मिलता है, तो हमें क्या करना है ऐसी कंडीशन में, हमें ऐसी कंडीशन में क्या करना है, हमें ऐसी कंडीशन में जो हम etf ऑलरेडी एग्रीगेट कर चुके हैं जिसमें हमारी बाइंग ऊपर की, उसमें क्या करना है हमें, उसमें हमें क्वांटिटी ऐड करनी है, क्वांटिटी ऐड करनी है। सो गाइज इस कॉन्सेप्ट को जब हम यूज करते हैं ना एवरेजिंग के, सो इससे क्या होता है, इससे we generate more returns, we generate more returns. More return से मेरा मतलब है ये है कि जो आपके etf की परफॉर्मेंस रही होगी आप उसको बीट करते हो, क्योंकि गाइस वो मार्केट के हिसाब से होती है। एक मार्केट के फॉल पे आप एवरेजिंग करते हो, क्वांटिटी ऐड करते हो अपने etf में, सो उससे क्या होता है, उससे जो आपके रिटर्न्स होते हैं ना, ज्यादा नहीं बोल रहा मैं, ज्यादा नहीं बोल रहा, डबल हो सकते हैं। अगर मान लो कोई etf 10% का रिटर्न दे रहा है ना एक साल में, आप उससे आराम से 18 से 20% निकाल सकते हो, just by using, just by using the concept of averaging. So guys इसी पे पूरी वीडियो रहेगी, पूरी वीडियो इसी पे रहेगी मेरी। सो गाइस एंड तक बने रहना वीडियो में। गाइस अब जरा नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं।
सो गाइस, जैसे कि आपने, आपने देखा, हमने बात करी एवरेजिंग की कि यार उसका जो कॉन्सेप्ट होता है हम उसको कैसे यूज करते हैं अपनी etf investing में, ठीक है, हम उसको कैसे यूज करते हैं etf investing में, ठीक है, और कैसे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट टूल होता है ये, मोस्ट इंपॉर्टेंट टूल होता है, क्योंकि यार मेरे को एक चीज बताओ, पैसा तो किसको नहीं पसंद, तो ज्यादा अगर पैसा आ रहा है, अगर 10% की जगह 18% 20% जनरेट कर पा रहे हो और उसमें कुछ ज्यादा मेहनत नहीं लगेगी, तो क्यों नहीं करना आपको रिटर्न जनरेट। सो गाइस जरा स्टार्ट करते हैं, आपको एक्सप्लेन करता हूं कि हमें कैसे और किस टाइप की कंडीशन पे etf में, जिसको ऑलरेडी हम एग्रीगेट कर चुके हैं, उसमें हमें क्या करना है, क्वांटिटी ऐड करनी है, ठीक है। अब जरा डिस्कशन करते हैं गाइस कब क्वांटिटी ऐड करनी है, ठीक है, उसके ऊपर डिस्कशन करते हैं। गाइस मान लो, ये मान लो आपका कोई एक मार्केट का ग्राफ बता रहा हूं मैं, मार्केट का ग्राफ, ठीक है। अब मान लीजिए, मान लीजिए अभी निफ्टी ने एक अपना एटीएच बनाया, ठीक है, फिर हल्का सा सेलिंग आई, फिर दोबारा उसी लेवल को टेस्ट किया, एक हमें डबल टॉप पैटर्न की फॉर्मेशन देखने को मिली, किसमें, निफ्टी के इंडेक्स में, double top pattern formation in Nifty, ठीक है। आपको एक डबल टॉप पैटर्न की फॉर्मेशन देखने को मिली निफ्टी के अंदर। तो अब क्या हुआ, यहां से आई फिर सेलिंग, क्योंकि एंटिसिपेटेड भी था और एक्सपेक्टेड भी था, क्योंकि डबल टॉप पैटर्न है, डबल टॉप पैटर्न में अगर, क्योंकि आपका पैटर्न अब एग्जीक्यूट हो गया तो आपको एटीएच से जो लेवल से दोबारा टेस्ट किया उसे सेलिंग देखने को मिली। मान लो आपको 1% का फॉल देखने को मिला, मान लो आपको 2% का फॉल देखने को मिला, और मान लो आपको 3% का फॉल देखने को मिला। सो गाइस होता क्या है, जितना ज्यादा फॉल उतना ज्यादा पैसा आपको डालना है, उतना ज्यादा पैसा आपको इन्वेस्ट करना है, इन्वेस्ट करना है। I know बहुत बेसिक वीडियो है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लोग नहीं जनरेट कर रहे हैं यार 20% की रिटर्न etf से, इस स्ट्रेटेजी को यूज कर लेना, कर लोगे जनरेट, ठीक है। जितना ज्यादा फॉल उतना ज्यादा आपका इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट किस चीज में, etf में। मान लो अब एग्जांपल है, मान लो हम जैसा कोई रिटेल इन्वेस्टर है, मान लीजिए उन्होंने निफ्टी बीज में, उन्होंने निफ्टी, निफ्टी बीज में 5 लाख रुपए डाल रखे हैं, ठीक है, ठीक है, और वो हर, मान लीजिए हर एक तारीख को फर्स्ट, कोई भी फर्स्ट ऑफ मंथ को 50,000 डालते हैं, ठीक है, 50 के वो इन्वेस्ट करते हैं। सो गाइस अब मैं आपको एग्जांपल देता हूं। अब मान लो आप ये ना करके हर एक तारीख को 50,000 ना इन्वेस्ट करके, मान लो मार्केट में 1% का फॉल आया, मार्केट में 1% का फॉल आया, और मैं 1% के फॉल में इंडेक्स इंक्लूड कर रहा हूं निफ्टी के इंडेक्स को, ठीक है, मैं निफ्टी के इंडेक्स को इसमें इंक्लूड करके बता रहा हूं आपको, ठीक है। मान लो निफ्टी का इंडेक्स है, 1% का उसमें फॉल आया। अब 1% के फॉल पे आप क्या कर रहे हो, आप 1% के फॉल पे मान लीजिए, मान लीजिए आप कर रहे हो 20,000 इन्वेस्ट, ठीक है। 2% के फॉल पे मान लो आप कर रहे हो 40,000 इन्वेस्ट, 40 के इन्वेस्ट। मान लो 1%, 2%, 3% के फॉल पे ठीक है, तीन परसेंट के फॉल पे आप कर रहे हो पचास हजार इन्वेस्ट, और मान लो चार परसेंट के फॉल पे आप कर रहे हो अस्सी हजार इन्वेस्ट। मैं ये बोल रहा हूं एक परसेंट पे बीस करोगे, दो पे कर रहे हो चालीस, ठीक है, तीन पे आप कर रहे हो सॉरी पचास की जगह साठ हजार हो गए, दिस इज सिक्सटी थाउजेंड, और चार परसेंट के फॉल पे आप कर रहे हो अस्सी हजार। सो गाइस मेरे को एक क्लियरली एक चीज बताओ, अगर मार्केट में आपने, अगर मार्केट में आपने लोअर लोस या फिर हायर लोस, और गाइस आपको पता है लोअर लोस मार्केट में फॉर्म होते हैं एक स्मॉल टाइम फ्रेम में, क्योंकि ओवरऑल तो मार्केट ऊपर ही जानी है और ऊपर ही जा रही है, ठीक है। मार्केट का जो टाइम फ्रेम है, अगर मान लीजिए फिफ्टीन मिनट्स में देख रहे हो तो आपको एक फॉल देखने को मिलेगा, आप वन वीक के टाइम फ्रेम पे देखोगे आपको ऊपर जाते हुए दिखेगी, तो इसलिए टाइम फ्रेम इतना ज्यादा मैटर करता है। लोअर टाइम फ्रेम पे मान लीजिए आपको लोअर लोस देखने को मिल रहे हैं, ठीक है, तभी मैं लिखा है स्मॉल टाइम फ्रेम। और मान लीजिए जो आपका हायर टाइम फ्रेम है, वन डे, वन वीक और वन मंथ पे जब आप देखोगे ना निफ्टी का चार्ट, आपको ऐसा ही दिखेगा, ठीक है, आपको ऐसा ही दिखेगा निफ्टी का चार्ट जब आप one one day, one week या वन मंथ पे देखोगे। जब आप हायर लोस पे इन्वेस्ट कर रहे हो, मतलब जब हायर लोस का क्या मतलब होता है पहले वो समझ, समझा देता हूं आपको, ठीक है। हायर लोस का पहले क्या मतलब होता है वो समझते हैं। तो आपको पता है कभी मार्केट सीधी ऊपर नहीं जाती, वो higher high higher low higher high higher low higher high higher low higher high higher low ऐसे जाती है। This is H H higher high, this is higher low. मान लो आपने हमेशा, आपने हमेशा जब भी मार्केट में फॉल आया तो आपने तब इन्वेस्ट किया है, तो आपने हायर लोस पे इन्वेस्ट किया, तो गाइस सोचो आप टॉप पे इन्वेस्ट ही नहीं कर रहे, आप मार्केट में तब इन्वेस्ट कर रहे हो जब मार्केट में फॉल आ रहा है। तो जब मार्केट ऊपर जाएगी, जब अपने प्रीवियस हायर हाई को ब्रेक करेगी, क्योंकि आपकी एवरेजिंग इतने लोअर लेवल्स की है, सो आपको कितने ही बेहतरीन रिटर्न्स मिल रहे होंगे। सो गाइस ये पूरा कॉन्सेप्ट होता है एवरेजिंग का, जो हम अपनी etf investing में यूज करते हैं। गाइस अगर मैं लोअर लोस की बात करूं, ठीक है, मान लो अब हम आ गए लोअर टाइम फ्रेम पे, ठीक है, लोअर टाइम फ्रेम पे आ गए, मान लो 15 मिनट्स, 1 आवर, मैं बोलूंगा 1 आवर तो मिनिमम इसमें यूज करो ही, इसमें भी लोअर टाइम फ्रेम में भी 1 आवर आपका मिनिमम यूज होना चाहिए, ठीक है, मिनिमम यूज होना चाहिए। अब मान लो लोअर लो से मेरा क्या मतलब है, लोअर लो से मेरा क्या मतलब है वो समझते हैं, ठीक है। जब मार्केट लोअर टाइम फ्रेम पे बुल रैली का स्ट्रक्चर ब्रेक करती है ना, बुल रैली का स्ट्रक्चर, जब ये जो स्ट्रक्चर है ये ब्रेक होता है ना, तब आपके फॉर्म होते हैं lower highs lower lows. Just to give you an example, ठीक है। अब ये देखो पहले ऐसे जा रही थी, ठीक है, फिर हुआ क्या, इस ये जो हायर हाई था, ठीक है, फिर प्राइस नीचे आया, फिर प्राइस ने हायर लो को तोड़ दिया। हायर लो को जब तोड़ेगा तो ये क्या बनाएगा, ये बनाएगा लोअर हाई, ये बनाएगा एल एच, ठीक है, फिर ये वाप-, फिर ये बनाएगा, फिर ये बनाएगा लोअर लो। तो आपकी पैटर्न की फॉर्मेशन जो higher high higher low higher high higher low हुआ करती थी, वो क्या हो गई, वो हो गई लोअर लो और लोअर हाई। सो गाइज इसलिए मैं बोल रहा हूं हमेशा लोअर लो पे इन्वेस्ट करना है जब मैं स्मॉल टाइम फ्रेम की बात कर रहा हूं। सो गाइज अभी तक हमने जितने भी बातें करी वो आपको समझ आ गई होंगी, क्योंकि गाइज हमारा मेन कॉन्सेप्ट यही है हमारा मेन कॉन्सेप्ट हमेशा investing में यही रहता है, investing में यही रहता है कि भाई हमें, हमें हमेशा, हमें हमेशा एक सिग्निफिकेंट फॉल पे खरीदना है। अब नेक्स्ट स्लाइड में बताता हूं ये, that we, we have to buy at every significant fall, significant fall, ठीक है, हमेशा। और गाइज यही जो स्ट्रैटेजी होती है ना हमारी, this is known as best etf investing strategy, जिसके ऊपर आज की हमारी वीडियो थी। हमें हमेशा एक सिग्निफिकेंट फॉल पे खरीदना है भैया, चाहे एक परसेंट का हो चाहे दो परसेंट का हो। एक परसेंट के आई रिकमेंड कि एक परसेंट के फॉल से ज्यादा पे खरीदो, ठीक है। वेट करो मार्केट में करेक्शन का, भले ही जीरो पॉइंट फाइव आ जाए, बट एक परसेंट के फॉल से ज्यादा पे एक दो तीन चार पांच दस, जब आपको फॉल आ रहे हैं ना मार्केट में, आपको अपनी investing जो स्ट्रेटेजी है ना, आपकी जो investing strategy है, अगर आप उस टाइम एक पोर्शन अपने you know जो आप, अ, investing करते हो उसमें आप एग्जीक्यूट नहीं कर रहे, उसमें आप एवरेजिंग नहीं कर रहे, so you are not a investor. अगर आप, तो यार फायदा क्या है, आप क्यों खरीद रहे हो? आप हायर हाइस पे जब मार्केट टॉप पे आप क्यों खरीद रहे हो? करेक्शन का वेट करो ना, क्योंकि आप ऑलरेडी क्वांटिटी लेके बैठे हो, आपको रिटर्न्स मिल रहे हैं उस क्वांटिटी में। मैं ये उन वीडियो के लिए, ये उन लोगों के लिए वीडियो नहीं है कि भाई हमारे पास कुछ नहीं तो हमें हम कब खरीदें। भैया इन्वेस्ट आप मार्केट में कभी भी कर सकते हो, बट जब हम एवरेजिंग की बात करते हैं ना, जब हमें क्वांटिटी ऐड करनी होती है, वो हम कभी भी नहीं कर सकते, वो हमें हमेशा फॉल पे करना है। और कौन से फॉल पे करना है, हमें हमेशा सिग्निफिकेंट फॉल पे करना है। सो गाइज आई होप अभी तक हमने जितनी भी बेसिक से एडवांस बातें करी, जो भी मैं आपको चीजें समझाई कि हमें जो हम बात कर रहा हूँ हायर लोस की, और जब मैं बात कर रहा हूँ लोअर लोस की, जो मैंने परसेंटेज टर्म्स में आपको बताया, वो आपको चीजें समझ आ गई होंगी। अभी जो हमने स्मॉल टाइम फ्रेम पे बात करी, हायर टाइम फ्रेम पे बात करी कि स्मॉल टाइम फ्रेम पे लोअर लोस फॉर्म होंगे और हायर टाइम फ्रेम पे हायर लोस फॉर्म होंगे, क्योंकि, अ, एक बड़े होराइजन में जब हम one day, one week, one month की बात करते हैं तो उसमें ओवरऑल मार्केट ऊपर ही गई है। और गाइस एक परसेंट में अगर मान लीजिए कोई पचास हजार की इन्वेस्टमेंट करता है etf में, एक परसेंट पे बी-, अ, बीस हजार करे, दो परसेंट पे चालीस हजार करे, तीन परसेंट पे साठ हजार करे और चार परसेंट पे अस्सी हजार, भाई क्या हो गया? कुछ महीने मान लीजिए आपका फंड यूज नहीं हुआ, मान लीजिए दो तीन लाख रुपए इकट्ठे हो गए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है भाई, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। जब मार्केट में फॉल आएगा ना, और जब एवरेजिंग यूज करके करोगे, और जब मार्केट ऊपर जाएगी, जब आपका पैसा एवरेजिंग के साथ साथ कंपाउंड भी होगा, तो उसमें जो रिटर्न्स आएंगे ना, जो हमने अभी बात करी भी है अठारह से बीस परसेंट के, you will outperform the ETF index जो दस परसेंट के रिटर्न्स देता है आपको। सो गाइस इसीलिए ये मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई है, इसीलिए मैंने आपको एग्जांपल के साथ बताया था कि double top formation, double bottom formation, higher lows, higher highs, lower lows, lower highs, कि कहां पे इन्वेस्ट करना है, हायर लोज पे करना है, लोअर लोज पे करना है, जो भी हमने सारी बातें करी etf के ऊपर। सो गाइस आई होप आपको ये बेहतरीन एनालिसिस वीडियो, एक बेहतरीन डिटेल्ड डेडिकेटेड वीडियो, एक लर्निंग वीडियो हमारे चैनल Trading University पे पसंद आई होगी। सो गाइस आपको कमेंट सेक्शन में जो भी डाउट्स हैं आपके, जो भी डाउट्स हैं, कुछ भी फाइनेंस रिलेटेड, कुछ भी Stock Market रिलेटेड मेरे से मत पूछना। मैं जितना भी अपना एक्सपीरियंस से सीख पाया हूँ चीजें, मैं यही कोशिश करता हूँ कि आपको डिलीवर कर पाऊँ अच्छे से अच्छे फॉर्मेट में, अच्छे से अच्छे तरीके में। So guys please like share subscribe to our channel and do share all our videos with your friends and family. Guys अपने दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ जो ट्रेड करते हैं, जो पार्ट टाइम ट्रेडिंग करते हैं, फुल टाइम ट्रेडिंग करते हैं, या पार्ट टाइम investing करते हैं, फुल टाइम investing, जो कि म्यूचुअल फंड में पैसा डालते हैं, स्टॉक्स खरीदते हैं और etf में भी Invest करते हैं, उनके लिए बहुत ज्यादा important, most important video for etf investors रहने वाली है। उनके साथ गाइस इस वीडियो को जरूर शेयर करना। So guys we'll be back with another great video. Thank you so much guys for watching. See you, bye.